हेलो दोस्तों, minta rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ सिंघाड़े के आटा का हलवा, या लप्सी भी कहते हैं। बुंदेलखंड में इसे लप्सी कहते हैं, मेरे गांव में इसे लप्सी बोला जाता था। सिंघाड़े के आटा का हलवा बनाने के लिए हमने बाज़ार से सिंघाड़े लिए थे और इसे घर में कूट लिया था और मिक्सी में पीस लिया है। उसी से हमने आटा बनाया है और हम गुड़ से बना रहे हैं। अब हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और उसमें घी डाल लेंगे। जब हमारा घी गरम हो जाएगा उसके बाद हम आटा डाल करके भूंज लेंगे। गैस को बिल्कुल हम स्लो रखेंगे। जब हमारा आटा भुन जाएगा उसके बाद हम पानी डाल करके या फिर आप दूध डाल करके इसे पका लें। बहुत जल्दी बन जाता है, 10-5 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। आप अपने छोटे बच्चों के लिए बना सकते हैं। अगर आपको गुड़ खाना पसंद नहीं तो आप शक्कर से बना सकते हैं। शक्कर से बिल्कुल सफ़ेद दिखेगा। हम गुड़ से बना रहे हैं क्योंकि अभी ठंडी है और मेरे घर में हमेशा गुड़ से ही बनाया जाता है। इसको बनाते समय चम्मच को बंद नहीं करना है, हिलाते ही रहना है, नहीं इसमें गांठ पड़ जाती है। और गैस को बिल्कुल स्लो ही रखना है। और एक छोटी चम्मच हम सौंठ डाल देंगे। सौंठ डालने से अच्छा टेस्ट आता है और अच्छे से मिला देंगे। इसे चलाना बंद ना करें, नहीं इसकी गांठ पड़ जाएगी और ये सेट होने लगता है। हमारा हलवा बन चुका है। अब हम एक प्लेट में घी लगा लेंगे और उसमें हम परोस देंगे और इसे ठंडा होने के लिए 1 घंटा के लिए रख देंगे। जब हमारा हलवा ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसकी पीसेस मनपसंद काट लेंगे। ठंडा होने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाता है और हम ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट हो उससे गार्निश कर दें। हम बादाम से कर रहे हैं। बादाम को हमने लंबा चीरा लगा करके 2 टुकड़ों में काट लिया है।
जब हमारा हलवा ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसकी पीस काट लेंगे। अब 1 घंटा हो चुके हैं, हमारा हलवा कितना अच्छा बन चुका है और अच्छे से सेट हो गया है। चाहे आप जैसी मनपसंद पीसेस काट लें। आप भी ज़रूर बनाइए अपने बच्चों के लिए और बड़ों के लिए। बुंदेलखंड में गणेश चतुर्थी मनाई जाती है। गणेश जी का यह पूजा के लिए बनाया जाता है। तिल के लड्डू और सिंघाड़े की आटा की लपसी या हलवा भी कहते हैं। बाज़ार में तो आटा भी मिलता है पर वो अच्छे से सेट नहीं होता क्योंकि वो मिक्स होता है, इसलिए आप सिंघाड़े लें और उसे कूट लें और घर में ही पीस लें। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।